भिवाड़ी पुलिस ने नकली नोट बनाकर ठगी करने के तीन आरोपियों को किया गिरफ्तार। चार लाख रुपए के दो-दो हजार के नकली नोट बाजार में खपाने की कर रहे थे कोशिश। भिवाड़ी जिला स्पेशल टीम और किशनगढ़बास थाना पुलिस ने नकली नोट छापकर ठगी करने वाले गिरोह का पर्दाफाश कर तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने आरोपियों के कब्जे से छब्बीस हजार रुपये के दो-दो हजार के नकली नोट व दो सौ एवं पांच सौ रुपये के नोटों की बड़ी संख्या में कतरन व प्रिंटर सहित नकली नोट बनाने का अन्य उपकरण बरामद किया है। आरोपी अब तक एक लाख रुपए के नकली नोट बनाकर ठगी कर चुके हैं। भिवाड़ी पुलिस की सजगता से न सिर्फ गिरोह का पर्दाफाश हुआ, बल्कि भारी मात्रा में नकली नोटों को छापने से पहले ही आरोपियों को काबू कर लिया गया, जिससे भिवाड़ी व आसपास के जिलों में ठगी की वारदात पर रोक लग गई है। भिवाड़ी जिला एसपी शांतनु कुमार सिंह ने बताया कि डीएसटी कांस्टेबल गोपीचंद ने गत बारह फरवरी को सूचना दी कि किशनगढ़बास थाना क्षेत्र के बोलनी निवासी जितेंद्र उर्फ जीतू पुत्र बुधराम यादव दो-दो हजार रुपये के नकली नोट बाजार में चला रहा है। इस समय वह नकली नोट लेकर अपने गांव जाने के लिए कोटकासिम तिराहा किशनगढ़बास पर खड़ा है। एसपी शांतनु कुमार सिंह ने आरोपियों को पकड़ने के लिए एएसपी अतुल साहू के निर्देशन व किशनगढ़बास एसएचओ अमित कुमार चौधरी एवं डीएसटी प्रभारी मुकेश कुमार के नेतृत्व में पुलिस टीम का गठन किया। डीएसटी कांस्टेबल गोपीचंद से मिली सूचना के बाद किशनगढ़बास एसएचओ मौके पर पहुंचे तथा जितेंद्र उर्फ जीतू को पकड़कर उसकी तलाशी लिया तो उसके पास दो-दो हजार के तेरह नोट मिले। पूछताछ के दौरान जीतू ने बताया कि वह नकली नोट बनाने के बाद बाजार में चलाने आ रहा था। पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी से पूछताछ के बाद बहरोड निवासी पवन कुमार पुत्र हरिराम यादव व यूपी के सहारनपुर जिला निवासी ओमपाल पुत्र करम सिंह कश्यप को गिरफ्तार कर नकली नोट एवं प्रिंटर सहित नकली नोट छापने का अन्य उपकरण बरामद किया है। भिवाड़ी एसपी शांतनु कुमार सिंह ने बताया कि पूछताछ के दौरान आरोपियों ने बताया कि यूपी निवासी निखिल व संजय दो तीन माह पहले ओमपाल से मिलने बहरोड आए थे। यहां पर नकली नोट छापकर बाजार में चलाने की साजिश रची गई। ओमपाल ने अपने दोस्त पवन को भी इस गिरोह में शामिल कर लिया। ओमपाल ने निखिल व संजय को नीमराना में फ्लैट दिलवाया, जहां शुरुआत में दो दो हजार के साठ नोट छापे गए। पवन ने अपने दोस्त जितेंद्र उर्फ जीतू को मोटा लालच देकर नकली नोटों को बाजार में चलाने के लिए तैयार किया। जीतू ने धीरे धीरे बाजार में छोटे बड़े व्यापारियों के पास नकली नोट चला दिए तथा कुछ नकली नोट अपने परिचितों को चलाने के लिए दे दिए। यूपी निवासी निखिल व संजय नकली नोट चलाने के मामले में पूर्व में भी जेल जा चुके हैं तथा वर्तमान में नकली नोट के मामले उत्तराखंड में वांछित हैं।